की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक धांसू कंटेंट लेकर आया हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं इसी टाइप के कंटेंट लाता रहता हूं, यानी कि Dj और लाइव साउंड सिस्टम्स के प्रोडक्ट को हम लोग रिव्यू करते हैं, टेस्ट करते हैं, इनका अनबॉक्सिंग, इसको दिखाना, समझाना, बताना, बजाना, सभी कुछ करते हैं, इनके प्राइसिंग भी बताते हैं। तो आप लोग अगर इस टाइप के कंटेंट को देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल VkiVan को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज VkiVan को फॉलो कीजिए। फेसबुक पेज का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं और यूट्यूब को तो आप यहीं से सब्सक्राइब कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं केबल्स। दो तीन चीजें और है उस पर भी जाते हैं, लेकिन सबसे पहला अपडेट रहेगा केबल के बारे में। सुनील तो फिटिंग स्टार्ट कर, मैं आप लोगों को एक फिटिंग भी दिखाने वाला हूं जो कि आज हम लोग इस वाली पेयर का करने वाले हैं। तो आप लोगों में से जो लोग हमसे अभी तक नहीं जुड़े हैं या वीडियो जो लोग देख रहे हैं वो फटाफट जुड़ जाइए ताकि इस वाली पेयर को आपके सामने लाइव फिट किया जाए। तब तक के लिए आते हैं हम लोग अपने पॉइंट पे, यानी कि केबल्स पे। सबसे पहले तो आप लोगों में से कई लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि केबल लाए जाए, क्योंकि केबल मार्केट में वो क्वालिटी मिलती नहीं है। तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम लगा के मैंने किसी कंपनी से ये सब काम करवा लिया और अब केबल्स को मैंने इस प्राइसिंग में ला लिया जिस प्राइसिंग में लगभग आप लोग इसे बना भी नहीं पाएंगे उसमें। तो थोड़ा सा मैं स्टैंड को एडजस्ट करता हूं, आप लोग थोड़ा सा मैनेज कीजिए क्योंकि स्टैंड को सेट करने के बाद ही व्यू आपको ठीक से दिखेगा। जी, तो अब ये हो गया हमारा कैमरा सेट और यहाँ से अब मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आज का सबसे पहला केबल। जी, आप में से कई लोग मेरे साथी हैं, कई लोगों के साथ मैंने काम किया है, तो वो लोग आ चुके हैं और स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे के-, पहला केबल है हमारा स्पीकॉन टू स्पीकॉन, डेढ़ मीटर में। केबल की क्वालिटी देखिए, ये मैं खोल लेता हूँ। ये सब पैकेज्ड में आएंगे, जिस टाइप का पैकेजिंग देख रहे थे ना वो। ये पिन जो है ये सेटमी वालों का है। केबल का क्वालिटी जो है ये 1.5 mm के दो वायर हैं इसके अंदर। ये प्लस वन माइनस वन पे कनेक्टेड है, यानी कि आप अगर इसे स्टीरियो या पैरेलल मोड पे बजाना चाहते हैं Amplifier को इससे तो बजा सकते हैं। ये जनरली डेढ़ मीटर यानी कि लगभग पाँच फीट के अंदर का केबल है और वो इसलिए होता है कि ताकि आप एक Speaker से दूसरे Speaker को कनेक्ट कर सकें। पाँच फीट के दायरे में वो दो कनेक्ट हो जाते हैं। ये केबल जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है, काफ़ी टाइम तक ये चलता रहेगा। इसका प्राइस है मात्र, यहाँ कहाँ गया ये रहा, तीन सौ रुपये इस एक केबल की प्राइसिंग है।
इसमें पिन बहुत ही ज़्यादा बड़े ब्रांड का यानी सेटमी का दिया हुआ है और सेटमी से ये पिन्स बनाने के लिए मुझे ही पता है कि कितनी मुझे मेहनत करनी पड़ी। Twenty phone calls twenty phone call के बाद जाके ये सारे प्रोडक्ट रेडी हुए हैं। आज जो आपके वो वीडियो में दिखा रहा हूं मैं, ये हम लोग क्या अपने कस्टमर्स के लिए एक बार बनवा लेते हैं तो फिर मतलब तीन चार महीने तक इतना स्टॉक कर लेते हैं हम लोग सारा। ये हुआ पहला केबल, ये मैं हटा लेता हूं, दोनों केबल्स को यहाँ पे रख देता हूं। उसके बाद दूसरा केबल जो कि है पाँच मीटर में सेम केबल सेटमी कंपनी की ओर से, ये देखिएगा, ये भी वही है सेटमी कंपनी की ओर से स्पीकॉन पिन्स। इनकी क्वालिटी बड़ी अच्छी है और केबल में फिर से 1.5 mm का गेज वाला दो केबल दिए हुए हैं और इसका कनेक्शन भी प्लस वन माइनस वन किया गया है। आप चाहें तो इसका प्लस टू माइनस टू भी अंदर से आप कर सकते हैं। अगर आप पैरेलल या स्टीरियो मोड पे Amplifier को बजाते हैं तो ये केबल आपकी बड़ी काम में आएगी। पाँच मीटर का लेंथ है, मतलब लगभग पंद्रह फीट का है और ये केबल काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है क्योंकि इसका मटेरियल आप देख सकते हैं इजीली मूवेबल है, तो ये फ्लेक्सिबल होने के कारण आप लोगों को लॉन्ग टर्म तक क्वालिटी देती रहेगी। ये केबल भी मैंने बनवा ली है। इस केबल का मैं प्राइसिंग आपको बताता हूँ, ये है पाँच सौ दस रुपये का मात्र, फाइव वन ज़ीरो, पाँच सौ दस रुपये में ये केबल। ये भी मैंने काफ़ी सारी बनवा ली है और जैसा कि मैंने बताया कि ये ट्वेंटी फ़ोन कॉल्स के बाद जाके बनी है और ये भी मेरे पास अवेलेबल आपको मिल जाएगी अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो। ये केबल जनरली पाँच मीटर वाली जो होती है ना, ये आपको Amplifier टू Speaker के काम में आती है। Amplifier से जो वायर जाएगा डायरेक्टली Speaker तक, उसके लिए काम में आएगी। आ, सागर टेंट हाउस जगत खाना बोलते हैं, तीस फीट की चाहिए आठ पीसेस। सर आप तीस फीट का ऑर्डर दीजिए, मैं वो बना दूंगा, वो रेडी करनी होती है। तो ये रही हमारी पाँच मीटर वाली, इसका प्राइस है पाँच सौ दस रुपये। इसे भी मैं हटा लेता हूं साइड में। अब करते हैं बात क्रॉसओवर टू Amplifier. जी ये देखिए, ये रहा हमारा एक्सएलआर मेल फीमेल का केबल। पिन की क्वालिटी तो देखिए, जी, ये आपको दिखने में भले रेगुलर पिन जैसी लग रही है, लेकिन ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, क्योंकि यहाँ और यहाँ भी स्क्रू है इसके। जनरली ये स्क्रूज नहीं होते हैं अगर सादी पिन होती है तो। यहाँ स्क्रू होता है, यहाँ स्क्रू नहीं होते, ये स्क्रू है। तो क्वालिटी अच्छी है। और इसके अलावा ये केबल आप देख रहे हैं, ये फ्लेक्सिबल वाली है। डेढ़ मीटर की जो केबल है ये ये एक्सएलआर मेल फीमेल है। इससे आप Amplifier टू क्रॉसओवर कनेक्ट कर सकते हैं, या तो अगर Amplifier का आप कपल करना चाहते हैं, डेजी चेन करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये केबल काम में आएगी। और ये लगभग हर उस काम में आती है जहाँ पे आपको एक्सएलआर मेल फीमेल का काम है। अर्थिंग का वायर इसमें अलग से जोड़ा हुआ है ताकि आप लोगों के इसमें हमिंग आने का जो इशू होता है वो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा, आपको उसके लिए अर्थिंग अलग से देनी नहीं पड़ेगी। ये केबल डेढ़ मीटर में है, यानी कि लगभग पाँच फीट में, और ये केबल हमने बनवा ली है। इसका प्राइस है दो सौ बीस रुपये एक केबल का। हालांकि प्राइस हमने हाथ से लिखे हुए हैं, लेकिन प्राइस है वैसे दो सौ बीस रुपये का एक केबल है ये, 1.5 मीटर एक्सएलआर मेल फीमेल में, ठीक है। इसके बाद लास्ट केबल है, हालांकि और भी बहुत सारी केबल्स हैं लेकिन आज दिखाने का समय कम है। आज की लास्ट केबल है हमारी ये साउंड बाइट की ओर से, जो कि है RC to XLR. RC to XLR इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि कई लोगों का मीडिया प्लेयर से क्रॉसओवर में या Dj मिक्सर से क्रॉसओवर में देने का जो प्लान होता है वो इसके थ्रू चलता है। आरसी पिन लग जाएगी आपकी क्रॉसओवर में, मिक्सर में, और एक्सएलआर लग जाएगी आपकी क्रॉसओवर में। ये दो पिन्स का कनेक्शन डेढ़ मीटर के वायर के थ्रू किया गया है। वायर का साइज डेढ़ मीटर है और इस पिन की क्वालिटी आप देख ही रहे हैं, ये तो साउंड बाइट नाम से चलती है। इसका पर पीस कॉस्ट जाता है टू फिफ्टी रुपीज़, दो सौ पचास रुपये का ये केबल आपको मिल जाएगा डेढ़ मीटर में। आ, आप मिक्सर टू क्रॉसओवर इसे यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, साउंड बाइट का है। टू फिफ्टी रुपीज़ का पर पीस ये बन जाएगा। जी, हमारे एक क्लाइंट है नरेंद्र जी, उन्होंने साउंड बाइट को देख के एक थम्स अप दिया है। तो ये सारी केबल्स आप लोग अगर लेना चाहते हैं तो ऑर्डर दे सकते हैं। इसका सिंपल सा मेथड है कि आपको मैं अपना फेसबुक का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ लिंक, वहाँ से आप क्लिक कीजिए और ऑफिस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए। वहाँ पे ऑफिस नंबर दिया है, ऑफिस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके इनके फोटोज क्लिक करके भेजिए या तो फिर टाइप लिख के भेजिए, मैं आपको वहाँ पे इनके रेट्स बता दूंगा और मिनिमम ऑर्डर तीन हज़ार रुपये का एक्सेप्ट किया जाएगा। पहले 20 कस्टमर को डिलीवरी फ्री कराया जाएगा। आप कोई भी केबल के ऑर्डर देंगे तो मिनिमम थ्री थाउजेंड रुपीज़ का ऑर्डर आपका होना चाहिए। इसके अलावा कुछ अगर आपको केबल लगते हैं तो वो आप मुझे लिख सकते हैं, वो भी मैं आपके लिए रेडी कर दूंगा।
तो जिन जिन लोगों को केबल अच्छे लगे हैं वो फटाफट लाइक कीजिए। और अब आते हैं कंटेंट नंबर टू पे, जो कि है हमारा Speaker, जो मैंने कहा था आप लोगों को फिट हो रहा है। ये वो Speaker हैं जो उस दिन हमने वीडियो में दिखाए थे, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड रुपीस का जो हमारा सेटअप बन रहा था Dj का, उस वाले में। एक मिनट, एचएफ दिखा जी, ये एचएफ देखिए, 80 वॉट का एचएफ है, आप लोग देख सकते हैं, मेटल फ्लेयर है। ये पेयर हो रहा है फिट, जिसमें आपको मैंने बोला था कि ये चार बॉक्सेस रहेंगे और इसके साथ डुअल वाली दो बेस रहेगी। तो अब इसमें Speaker कौन सा है मैंने आपको उस दिन भी दिखाया था, मैं आपको थोड़ा सा फिर से डिटेल दे देता हूं। उसमें रहेगा ये वाला, ओपन कर, यहां पे हम लोग इसमें फिट करने वाले हैं चैलेंजर सीरीज का स्वीटन का Speaker 15 PA 400।
बोलना। हेलो। नहीं नहीं कार गए थे।
तो ये Speaker आप देखिए कैसा दिखता है। हालांकि इसका फुल वीडियो बनेगा, लेकिन क्योंकि अपडेट देना ज़रूरी है, आप लोग मानते नहीं है ना बिना अपडेट्स के, तो इसलिए पलटा इसको। इसका कोन देखिए पहले, बहुत ही शानदार दिख रहा है, पलटा। हाँ जी, तो ये Speaker आज हम लोग फिट कर रहे हैं इस सिंगल 15 इंच में, और इसको इतना तगड़ा बना देंगे कि ये बेस के साथ चार जो टॉप बन रहे हैं हमारे सुपर बजे। अब एक लाख नब्बे एक लाख नब्बे हजार रुपये में हम लोग बहुत अच्छा सेटअप देने का प्रयास अपनी ओर से कर रहे हैं। ये वाले कॉलम खुले हुए हैं इसमें, और एक निकालना Speaker निकाल और एक जी। तब तक के लिए मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दे दूं कि आप में से जो भी लोग इन चीज़ों को खरीदना चाहते हैं, मुझे आप फेसबुक पे कांटेक्ट कर लीजिए। फेसबुक पे आपको मेरा ऑफिस नंबर भी मिल जाएगा, वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑफिस नंबर के व्हाट्सएप पे आप enquiry दे सकते हैं। अगर आप सीरियस बायर हैं तो आप लोगों के लिए मोस्ट welcome. चलिए, ये दो स्पीकर्स यहाँ पे फिट हो रहे हैं, एक निकल चुका था, एक और निकल रहा है। आज का वीडियो हालांकि कोई भी एक पॉइंट पे डेडिकेटेड नहीं है, लेकिन देखिए इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए आपको पर्टिकुलर किसी एक प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं होती है। आप लोग चाहें तो मतलब किसी भी वीडियो से थोड़ी-थोड़ी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके भी काफ़ी अच्छा काम कर सकते हैं। अब जैसा आज की वीडियो में केबल्स के बारे में जानकारी हो गई, स्पीकर्स के बारे में बात हो रही है, एचएफ दिख रहा है, सारा सब चीज़ें हो जाएंगी ना।
ये यहाँ पे हमारा Speaker खुल रहा है जी। किसी व्यक्ति ने पूछा यामाहा का पूरा सेट कितने में जाएगा? Speaker दिखा इधर। यामाहा का पूरा सेट जो है वो तो मैं फिलहाल नहीं बोल सकता, लेकिन यामाहा के एम्पलीफायर्स कुछ दिन में अवेलेबल हो रहे हैं हमारे पास। यामाहा ने VkiVan को चूज किया है अपने एम्पलीफायर्स के लिए, तो पॉसिबिलिटी यही है कि मैं कुछ दिन में अगर हुआ तो आपको वो भी दिखा दूंगा। बहरहाल तब तक के लिए हम लोग इस पेयर को फिट होते हुए देखते हैं, और हुआ तो इसे आज के वीडियो में टेस्ट करेंगे। चलिए पहले तीसरा अपडेट दिखाऊं मैं आप लोगों को। यहाँ खड़े रह के मैं बात करता हूँ। दिशालो का कुंडलिक। तो ये मैं लोकल भाषा में बात कर रहा था हमारी, जो कि बहुत ही अच्छी लैंग्वेज है। इसमें ऐसा है कि आज मेरा एक मित्र आया हुआ है, इधर आना। आज मेरा एक मित्र आया हुआ है, ये है विशाल। इसे मेरे को एक एक्टिव Speaker दिखाना था, तो मैं आप लोगों के साथ में और बजा। इसको मेरे को एक एक्टिव Speaker दिखाना था जो कि सिंगिंग के बहुत बड़े शौकीन है, तो मैं इसको आपके सामने एक एक्टिव Speaker यानी कि एक ट्रॉली Speaker दिखाने वाला हूं। तो आप लोग भी देखिए, ये भी देखेगा और ये गाना गाएगा। तू गाना गाना वो बोला है ना, इसको हम लोग एक बहुत अच्छा गाना गवाएंगे। लेकिन क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट टू कंडीशन ये है कि गाना कॉपीराइट में अटकेगा, हमारी यूट्यूब बजाएगा, तो हम लोग यूट्यूब को बजाने नहीं देंगे। तो इस वीडियो को हम लोग यहाँ एंड करेंगे थोड़ी देर में, जब आपको पूरा अनबॉक्सिंग वगैरह वो Speaker के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन दे दूंगा, उसके बाद फिर इसको एंड करेंगे और अगला वीडियो लाइव स्टार्ट करेंगे जहां पे ये भाई साहब अपना जौहर दिखाएंगे, है ना। तो छोटे एक बार वो एनएक्स ऑडियो वाली ये लेके आ, हॉक फ्लेक्स। तो आइए आप लोगों को आज के वीडियो में एक ऐसा Speaker दिखाऊं जो ट्रॉली से बढ़कर ट्रॉली से छोटी साइज में आता है, जो कि है एनएक्स ऑडियो की ओर से। घुमा डब्बा घुमा, हाँ बस इधर से दिखाना। एनएक्स ऑडियो की ओर से हॉक फ्लेक्स, जोरदार तालियां। अभी बजाओ ना। <laughs> चलो ओपन करो, ओपन करो। तो ये रहा हमारा Speaker जो कि हो रहा है ओपन, क्योंकि इसकी वीडियो पहले बन चुकी है, आज फिर बनेगी।
राजू जी मोकरिया आ चुके हैं। आ, किसी कस्टमर ने पूछा है ऑर्डर देने पर चार्ज कितना पड़ जाएगा। देखिए सर, जनरली हम लोग चार्ज लेते नहीं हैं, वो ट्रांसपोर्ट वाले लेते हैं, लेकिन उस चार्ज को डिस्कस करने के लिए एक बार पहले आपको एडवांस करना होता है, क्योंकि उसके बगैर ट्रांसपोर्ट वालों से बात नहीं की जा सकती है। एवरेज मैं आपको दे सकता हूँ। छत्तीसगढ़ का एरिया परफेक्ट पिन कोड बताइए आप, या जहाँ पे भी आपको चाहिए वहाँ का परफेक्ट पिन कोड बताइए। अगर आप लोग केबल्स के अलावा कुछ लेना चाहते हैं उसके लिए, तब मैं जाके आपको उसकी ट्रांसपोर्ट की इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ। तो ये रहा हमारा Speaker, ये है फ्रॉम एनएक्स ऑडियो। इसको मैं थोड़ा क्लोज लेता हूँ कैमरा को ताकि आप लोग इसे ठीक से देख पाएं। इसको घुमा छोटे। इंडिया का पहला ऐसा Speaker है जिसके अंदर एक्टिव डिवाइस दिया गया है इतनी छोटी साइज में विथ नियोडीमियम एचएफ, यानी कि इसको इधर सामने कर, पलटा इधर से, इधर से फ्रंट वाली साइड जी। आप लोग ये देख रहे हैं ना, वन टू थ्री, ये एचएफ रेगुलर एचएफ नहीं है, ये नियोडीमियम एचएफ है। नियोडीमियम एचएफ से इसका एसपीएल यानी कि आवाज बहुत शानदार होती है, बड़ी लंबी जाती है और क्वालिटी में एक शुद्धता यानी कि स्वर इसका काफी मीठा होता है। ये क्वालिटी इन तीन एचएफ्स के थ्रू इस Speaker में आती है। उसके अलावा इसका वुडन कैबिनेट, सुपर फिनिशिंग और इनबिल्ट इको, ब्लूटूथ सभी कुछ दिया हुआ है। वेट में थोड़ा सा है लेकिन डिसेंट है। इसको एक आप देख सकते हैं कि आप इसको एज अ मॉनिटर भी यूज कर सकते हैं, ऐसे लगा के, ये आप देख सकते हैं, ऐसे लग जाएगा, सामने फ्रंट में ऐसा व्यू आएगा। और इसके अंदर बैटरी नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो Amplifier है वो काफी बड़ा है, जिस वजह से इसके अंदर बैटरी दी हुई नहीं है। आप भी समझ रहे हैं और ये भी मुंडी हिला रहा है <laughs> मेरा दोस्त। चलिए, इसके अंदर बैटरी इसीलिए नहीं है क्योंकि इसका Amplifier बैटरी की कैपेबिलिटी से ऊपर का है, इसका वाटेज ज्यादा बड़ा है। 240 वॉट्स इसका पीक पावर बोला जाता है, जो कि आज के डेट में किसी भी नियरेस्ट ट्रॉली का नहीं है। यहाँ पे लाइट का केबल लग जाएगा, ऑन हो जाएगा। आप सबसे पहले इसको ऑन करते हैं, केबल लेके आ जा लाइट का। ये पेयर हो गया क्या फिट? जाली वाली लगा ना इसको, जाली लगा, ऐसे खुला बजा के दिखाऊंगा क्या वीडियो में मैं? अच्छा जी, बोर्ड वोर्ड ले कहीं लगा उसको। सोचिए कि अगर मैं काश पुराने ज़माने में होता और मैंने ऐसा ही कोई इलेक्ट्रिक का वायर उस ज़माने में लगा दिया होता किसी चीज़ को और वो चीज़ चालू हो गई होती, तो तब के लोग मुझे बाबा अघोरी बोलते थे। क्यों? क्योंकि मैंने उसमें चमत्कारी रूप से उसमें बिजली भर दी होती थी। लेकिन आज ये सब चमत्कार हमारे हाथ के नीचे हैं, thanks to modern technology जो कि आज हमारे साथ है। ये यहाँ से देखिए, ये ऑन ऑफ स्विच है, ये ऑन हो चुका है। सबसे पहले एक केबल लाओ ताकि मैं इसका इको चेक करा दूं, और उस इको के बाद हम लोग गाना वाना बजा के एक फाइनली ट्रायल लेंगे अगली वीडियो में। इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, यहाँ से आप इसका ब्लूटूथ ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं लाइट जो जल रहा है ना, ये एक्चुअली लाइट नहीं जल रहा है, ये मेरा दिल जल रहा है। ये केबल नहीं चाहिए, एक्सएलआर मेल फीमेल ले गया। ये ब्लूटूथ इंडिकेट करता है कि आपको कनेक्ट करना है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपके पास ये दो स्पीकर्स हैं तो दोनों विदाउट वायर एक ही मोबाइल फोन से कनेक्ट हो जाएंगे। इसे आप मतलब स्टीरियो मोड पे बजा सकते हैं। जैसे कभी कभार ट्रैफिक वाला नहीं अपनी रास्ते में बजा लेता है, वैसे इसे कनेक्ट कर दिया। छोटे माइक ले वहां से। मैं अपना वाला माइक हटा रहा हूं और अब रॉ ऑडियो सुनिए। ये मेरी आवाज बिना माइक के कुछ ऐसी सुनाई आएगी आप लोगों को। अब मैं इस माइक को ऑन करता हूं यहाँ से। हेलो हेलो, ये सबसे पहले इसे माइक मोड पे रखना पड़ेगा मुझे। Hello hello, mic check, hello hello hello. यहाँ से ट्रेबल, यहाँ से बेस, हालांकि वॉल्यूम काफ़ी हो गई है। यहाँ से बेस, यहाँ से ट्रेबल, ऐसे सेट कर सकता हूँ मैं। और क्योंकि मैं माइक काफ़ी नज़दीक पकड़ रखा है, फिर भी ये देखिए इतनी रेंज पे भी, ये इतनी रेंज पे, ये यहाँ से यहाँ तक इतना ही डिस्टेंस है। ये विसल नहीं कर रहा है, ये नियोडिमियम एचएफ का रीज़न है, काफ़ी नज़दीक होने के बावजूद भी। और अब मैं इसका वॉल्यूम सेट करके इसमें इको ऐड करता हूँ। ये इको नहीं, रिवर्ब है मेरे यार। हाँ जी, तो ये कुछ इस टाइप का आवाज़ आपको मिलेगा। माइक अच्छा दूर पकड़ा हुआ है मैंने, फिर भी ये अच्छा काम कर रहा है। तो कि क्या है कि इसके अंदर जो लगा हुआ आ, क्या बोलेंगे, इक्वलाइजर या इको है, वो काफ़ी अच्छा काम करता है। आपके लंबे लेंथ की गेन जब आप माइक को देते हैं तो भी ये अच्छा खासा काम कर जाता है। अब मेरे बोलने से तो होगा नहीं, आप लोग जब लाइव देखेंगे बजता हुआ गाता हुआ तब समझ जाएंगे।
तो चलिए आप लोगों को इको कम करना। तो चलिए आप लोग इतना तो समझ ही गए होंगे कि आज के तीन अपडेट्स थे। पहला था अबाउट द केबल्स, जो कि ये है। केबल की मैंने प्राइसिंग बता दी है, आप वीडियो को स्टार्ट से देखिएगा, तब आप लोग समझ जाएंगे कि केबल्स की क्वालिटी कैसी है। और उसके बाद सेकंड अपडेट था जो कि था हमारा ये वाला पेयर, जो कि फिट हो चुका है। ये पेयर भी, ये पेयर फिट होने के बाद जाली उल्टी लगा रहा है, नाम उल्टा कर दिया तुमने। तो ये पेयर भी लगभग फिट हो चुका है। इसको भी मैं अगली जो वीडियो आ रही है उसमें टेस्ट कर दूंगा आप लोगों के लिए। और, और तीसरा है ये, नहीं मतलब ये टेस्टिंग होता हुआ, इसको देखते हैं अगली वीडियो में। आप लोग बने रहिए, जाइए मत कहीं पे, क्योंकि इस वीडियो के तुरंत बाद दो तीन मिनट लगेंगे हमें इसे अगली वीडियो इससे फोन में कनेक्ट करने में और ये वो में। बस हार्डली दो तीन मिनट में हम लोग वापस आने वाले हैं अपने अगले वीडियो में, जो कि कॉपीराइट फ्री रहेगा, मतलब कि उसमें मोनेटाइजेशन बंद रहेगा, उसमें हम लोग गाने वाने बजाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह रहेगी कि आज आप लोगों का पसंदीदा गाना मैं नहीं गाऊंगा, वो गाएगा, छोटे को गवाएंगे गाना। <laughs> चलिए आज के इतने वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो में मिल रहा हूं। पांच मिनट का ब्रेक दे रहा हूं, आप लोग क्या बोलते हैं उसे, स्क्रीन छोड़ के न जाइएगा, क्योंकि बहुत ही रोमांचक होने वाला है आगे का सफर। मिलते हैं मेरे हमसफर।